एमपी की सीखो कमाओ योजना के अंतर्गत अभ्यर्थियों के ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुके हैं। रजिस्ट्रेशन बिल्कुल फ्री में किए जाएंगे और बारहवीं पास से लेकर स्नातक या फिर स्नातकोत्तर के अभ्यर्थी ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। आठ हजार रुपए से लेकर दस हजार रुपए प्रति माह दिए जाएंगे। मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना के अंतर्गत रजिस्ट्रेशन का कोई चार्ज नहीं है और मध्य प्रदेश के मूल निवासी युवा रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना में महिला और पुरुष दोनों रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जिनकी उम्र अठारह साल से लेकर उनतीस साल के बीच में है उनको आठ हजार रुपए से लेकर दस हजार रुपए तक स्टाइपेंड दिया जाएगा। यानी कि ट्रेनिंग के समय आठ हजार रुपए प्रति माह से लेकर दस हजार रुपए प्रति माह तक दिए जाएंगे और स्टाइपेंड है वो अधिकतम एक साल तक दिया जाएगा। आज हम आपको लाइव दिखाने वाले हैं कि मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना के अंतर्गत युवा अपना रजिस्ट्रेशन किस तरह से कर सकते हैं। मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना के अंतर्गत एक लाख युवाओं को ट्रेनिंग दी जाएगी, यानी कि काम सिखाया जाएगा और उनके बदले में राज्य सरकार आठ हजार रुपए से लेकर दस हजार रुपए प्रति माह एक लाख से ज्यादा युवाओं को देगी और आठ हजार रुपए से लेकर दस हजार रुपए एक साल तक दिए जाएंगे। अब सवाल आता है कि आठ हजार रुपए किसे मिलेंगे और दस हजार रुपए किसे मिलेंगे। मध्य प्रदेश की सीखो कमाओ योजना के अंतर्गत आठ से दस हजार रुपए शैक्षणिक योग्यता के आधार पर प्रति माह स्टाइपेंड दिया जाएगा। जो न्यूनतम क्वालिफिकेशन जिनकी बारहवीं पास है उनको आठ हजार रुपए हर महीने स्टाइपेंड दिया जाएगा और जिनकी न्यूनतम क्वालिफिकेशन आईटीआई पास है उन्हें आठ हजार पांच सौ रुपए प्रति माह दिए जाएंगे। जो डिप्लोमा होल्डर हैं उनको नौ हजार रुपए प्रति माह दिए जाएंगे। जिनकी क्वालिफिकेशन स्नातक या फिर स्नातकोत्तर है उन्हें दस हजार रुपए प्रति माह स्टाइपेंड दिया जाएगा। और मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना के अंतर्गत ट्रेनिंग दी जाएगी, यानी कि काम सीखने के लिए आपको एक साल का समय दिया जाएगा और एक साल के समय में आपको आठ हजार रुपए से लेकर दस हजार रुपए तक स्टाइपेंड प्रति माह दिया जाएगा। और योजना के अंतर्गत स्टाइपेंड आपको हर महीने आधार कार्ड से जुड़े हुए बैंक खाते में भेजे जाएंगे, यानी कि आपका एक बचत खाता होना चाहिए और उसमें आधार कार्ड जुड़ा हुआ होना चाहिए, डीबीटी अनेबल होना चाहिए ताकि आपको हर महीने स्टाइपेंड मिल सके। इसमें आपको पिचहत्तर परसेंट राज्य सरकार देगी और पच्चीस परसेंट जिस भी आप संस्था में काम करेंगे उसके द्वारा दिए जाएगा। अभी तक हम बात करें तो मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना के अंतर्गत नौ हजार आठ सौ बासठ संस्था पंजीकृत है। इन संस्थाओं में अट्ठाईस हजार नौ सौ बासठ से ज्यादा पद खाली है। तो अभी अगर आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना के पोर्टल पर जाकर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। हम आपको लाइव दिखाने वाले हैं कि आप कैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे। रजिस्ट्रेशन करने से पहले कुछ दिशा निर्देश दिए गए, उन्हें आप ध्यान से जान लें। उसके बाद में ही आपको मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना के अंतर्गत रजिस्ट्रेशन करना है, यानी कि फॉर्म भरते समय हमें क्या-क्या सावधानियां रखनी है और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड किए जाएंगे।
इस योजना में पंजीयन करने के लिए समग्र आईडी अनिवार्य है, यानी कि परिवार का समग्र आईडी कार्ड बना हुआ होना चाहिए और जो भी युवा फॉर्म भर रहा है उसका नाम समग्र आईडी कार्ड में होना चाहिए। साथ ही समग्र आईडी कार्ड में पंजीकृत मोबाइल नंबर एवं ईमेल सक्रिय होना चाहिए, उपलब्ध होना चाहिए, OTP आएगा। तीन नंबर है समग्र पोर्टल पर आवेदक का आधार ई केवाईसी किया जाना आवश्यक है। ई केवाईसी का मतलब है कि समग्र पोर्टल पर आधार डाटा का OTP या फिर बायोमेट्रिक के माध्यम से मिलान किया जाएगा। अगर आपका समग्र पोर्टल में ई केवाईसी नहीं है तो सबसे पहले आपको समग्र डॉट जी ओ वी डॉट इन पर जाकर समग्र पोर्टल पर ई केवाईसी करवानी होगी और ई केवाईसी चौबीस घंटे में अपडेट होगी, उसके बाद में ये फॉर्म भर सकते हैं। पांच नंबर है अभ्यर्थी पंजीयन करने के पश्चात प्राप्त यूजर आईडी और पासवर्ड में लॉगिन कर अपनी प्रोफाइल पूर्ण करेंगे। छह नंबर पॉइंट है और सबसे इंपॉर्टेंट है, अभ्यर्थी योजना अंतर्गत पात्रता के लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता बारहवीं या फिर आईटीआई या फिर डिप्लोमा की जानकारी दर्ज करेंगे। इसके लिए संबंधित अंक सूची की सॉफ्ट कॉपी अधिकतम आकार यानी कि 500 केबी की होनी चाहिए और पीडीएफ में अपलोड करनी होगी। आपकी न्यूनतम चाहे बारहवीं पास, आईटी, डिप्लोमा जो भी क्वालिफिकेशन है उसकी मार्कशीट आपको स्कैन करके अपलोड करनी होगी। और सात नंबर पॉइंट है, सबसे इंपॉर्टेंट है, इसके बिना हमारे खाते में आठ से दस हजार रुपए नहीं आएंगे। बैंक खाता आधार लिंक एवं डीबीटी सक्रिय होना चाहिए। स्टाइपेंड आपके आधार लिंक बैंक खाते में ही प्राप्त होगा, यानी कि हमारा एक बचत खाता होना चाहिए और आधार कार्ड जुड़ा हुआ होना चाहिए और डीबीटी अनेबल होना चाहिए ताकि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के माध्यम से सीधे रुपए हमारे बैंक खाते में पहुंच सके। मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना के अंतर्गत जो भी युवा फॉर्म भर रहे हैं उनकी आयु अठारह से उनतीस वर्ष के बीच में होनी चाहिए। साथ ही समग्र पोर्टल पर आवेदक का आधार ई केवाईसी होना अनिवार्य है। मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना के अंतर्गत मध्य प्रदेश के स्थानीय निवासी ही फॉर्म भर सकते हैं। चार नंबर है शैक्षणिक योग्यता बारहवीं या फिर आईटी उत्तीर्ण या फिर इससे उच्च शिक्षा ग्रहण कर रखी है तो फॉर्म भर सकते हैं। अब हम आपको लाइव दिखाने वाले हैं कि मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना के अंतर्गत फॉर्म कैसे भरा जाता है। पोर्टल पर हमें यहाँ पर मिलता है अभ्यर्थी पंजीयन, इस पर हमें क्लिक करना है। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो फिर से हमारे सामने दिशा निर्देश ओपन हो जाएंगे। तो इस तरह से हमें सभी दिशा निर्देश ध्यानपूर्वक पढ़ लेना है कि फॉर्म भरते समय में क्या क्या डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और किस तरह से फॉर्म भरा जाएगा। उसके बाद में योजना में पात्रता की शर्तें ओपन हो जाएगी। यहाँ पर मैंने योजना का अवलोकन कर लिया है और मैं इस योजना के लिए पात्रता रखता हूं या फिर रखती हूं, तो इसे हमें सेलेक्ट कर लेना है और आगे बढ़े पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में तीन नंबर स्टेप में हमारे सामने पंजीयन फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ पर जो भी युवा फॉर्म भर रहा है उसका समग्र आईडी नंबर दर्ज करना है। ये कैप्चा कोड दिए गए हैं, ये यहाँ पर दर्ज करना है और सत्यापित करें पर क्लिक कर देना है। जैसे ही साथियों हम सत्यापित करें पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद में इस तरह से अगला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर अब OTP भेजे जाएंगे। समग्र में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर OTP प्राप्त होगा। आपके मोबाइल नंबर व्हाट्सएप की सुविधा है तो व्हाट्सएप पर भी OTP प्राप्त हो सकते हैं, अन्यथा आपको मैसेज के द्वारा OTP प्राप्त होंगे।
तो जैसे ही हम सत्यापित करें पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद में हमारे समग्र आईडी कार्ड में जुड़े हुए मोबाइल नंबर के लास्ट के तीन अक्षर हमें यहाँ पर मिल जाएंगे और उस पर हमें OTP भेजना होगा। OTP हम दो टाइप से प्राप्त कर सकते हैं, SMS के माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं। अगर हमारे मोबाइल नंबर व्हाट्सएप पर है तो हम व्हाट्सएप पर भी OTP प्राप्त कर सकते हैं। OTP भेजें पर क्लिक कर देना है। जैसे ही साथियों हम OTP भेजें पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से अगला स्टेप ओपन हो जाएगा। हमारे जो भी समग्र में पंजीकृत मोबाइल नंबर है उस पर OTP आएगा और मोबाइल नंबर कौन से है वो भी हमें यहाँ पर दिखा दिया जाएगा। यहाँ पर OTP दर्ज करना है और सत्यापित करें और विवरण प्राप्त करें पर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम सत्यापित करें और विवरण प्राप्त करें पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद में अगले स्टेप में यहाँ पर हमारी डिटेल ऑटोमेटिक आ जाएगी, यानी कि हमारा सब कुछ डाटा है वो समग्र आईडी कार्ड से लिया जाएगा। जो हमारे परिवार का समग्र आईडी कार्ड है उसमें जो हमारा नाम है, उसमें जो हमारी डेट ऑफ बर्थ है, वो सब कुछ डिटेल यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगी। अगर हमारे नाम की स्पेलिंग सही नहीं है या फिर डेट ऑफ बर्थ सही नहीं है तो हमें समग्र आईडी कार्ड में अपनी डिटेल को अपडेट करना होगा। हम यहाँ पर पिता का नाम, माता का नाम एडिट कर सकते हैं, अन्यथा अगर माता पिता का नाम सही है तो यहाँ पर आपको एडिट नहीं करना है और आगे बढ़े पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में अगले स्टेप में हमारा एड्रेस आएगा और समग्र पोर्टल के द्वारा हमारा एड्रेस ऑटोमेटिक आ जाएगा। हम यहाँ पर एड्रेस अपडेट नहीं कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर हमें सेलेक्ट कर लेना है, मैं नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर जानकारी प्राप्त करने के लिए सहमति प्रदान करता हूँ या फिर करती हूँ, इसे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में अगर आपका समग्र में पंजीकृत मोबाइल नंबर व्हाट्सएप पर है तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं, अन्यथा आपके समग्र आईडी कार्ड में जुड़े मोबाइल नंबर व्हाट्सएप पर नहीं है तो आप दूसरे जो व्हाट्सएप पर नंबर है वो टाइप करेंगे। उसके बाद में आपकी ईमेल आईडी है वो यहाँ पर टाइप करेंगे और OTP भेजें पर क्लिक करेंगे। साथ में आपको ये भी सिलेक्ट कर लेना है, मैं घोषित करता हूं या फिर करती हूं कि मैं योजना के अनुसार न्यूनतम शिक्षा योग्यता को पूरा करता हूं या फिर करती हूं। तो हमने यहां पर जो भी व्हाट्सएप नंबर टाइप किया है, ईमेल आईडी टाइप किया है, उस पर OTP भेजे पर क्लिक करते ही OTP आएगा। यहां पर हमें वो OTP टाइप करना है और वेरीफाई कर देना है। तो हमें यहाँ पर मिलेगा ईमेल OTP वेरीफाइड सक्सेसफुली। उसके बाद में ये तीनों पॉइंट को सिलेक्ट कर लेना है और सबमिट कर देना है। जैसे ही साथियों हम सबमिट करेंगे तो हमारा फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा और हमारा रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर जैसे ही हमारा रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होगा तो हमें यहाँ पर एक मैसेज मिलेगा कि मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना पोर्टल पर आपका पंजीयन सफलतापूर्वक किया गया, आपका उपयोगकर्ता नाम और पासवर्ड आपके पंजीकृत मोबाइल नंबर पर साझा किया गया, कृपया लॉगिन करने के उपरांत अपना पंजीकरण पूर्ण करें। तो हमें लॉगिन पर क्लिक कर देना है या फिर मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना के पोर्टल पर यहाँ पर हमें लॉगिन का ऑप्शन मिलता है। इस पर जैसे हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो हमसे यूजर आईडी पूछा जाएगा, पासवर्ड पूछा जाएगा। जो हमारे मैसेज के माध्यम से यूजर आईडी पासवर्ड आए हैं वो टाइप करेंगे, कैप्चा कोड टाइप करेंगे और लॉगिन कर देंगे। जैसे ही साथियों हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो डैशबोर्ड इस तरह से ओपन हो जाएगा, अभ्यर्थी की प्रोफाइल इस तरह से ओपन हो जाएगी। अब हमें केवल दो ही काम करने होंगे, हमें हमारी एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिटेल है वो भरना होगा और हम कौन सी संस्था में या फिर प्रतिष्ठान में ट्रेनिंग लेना चाहेंगे उसको सिलेक्ट करना होगा।
तो हमें यहाँ पर सबसे पहले एजुकेशन क्वालिफिकेशन है या हमारी जो शैक्षणिक योग्यता है उसे यहाँ पर ऐड करना होगा। बारहवीं से लेकर हाईएस्ट जो भी हमारी क्वालिफिकेशन है, ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, उन सबको एक एक करके यहाँ पर हमें ऐड करना होगा। तो सबसे पहले हमें बारहवीं क्लास की डिटेल भरना होगा, यानी कि हमारे बारहवीं में कितने परसेंटेज है और हमारा बारहवीं का सब्जेक्ट क्या है, आर्ट है, कॉमर्स है, साइंस है, वो सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर हमारी बारहवीं की मार्कशीट को स्कैन करके अपलोड करेंगे और जोड़ें पर क्लिक कर देंगे। तो हमें इस तरह से बारहवीं और बारहवीं के बाद में जो भी हमने डिग्री कोर्स कर रखा है उन सब की डिटेल इस तरह से ऐड करनी होगी। और जैसे ही हमारा ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद में स्किल ट्रेनिंग से संबंधित कोर्स व स्थान को सेलेक्ट करना होगा। हम अपनी इच्छा के अनुसार और हमने जो भी कोर्स कर रखे हैं उसके अनुसार हम अधिकतम 30 कोर्स जोड़ सकते हैं। हमें जो ट्रेनिंग दी जाएगी वो हमारे जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसके आधार पर ही दी जाएगी। मान लीजिए अगर हमने आईटीआई इलेक्ट्रिकल से कर रखा है तो हमें यहाँ पर इलेक्ट्रिकल से संबंधित ही कोर्स को सिलेक्ट करना है। इसी तरह से मान लीजिए अगर हमने डिप्लोमा कर रखा है सिविल इंजीनियरिंग का तो हमें सिविल से संबंधित, डिप्लोमा से संबंधित ही कोर्स को सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें अपनी शैक्षणिक योग्यता है वो सिलेक्ट कर लेना है। मान लीजिए हमने बारहवीं पास किया, उसके बाद में डिप्लोमा किया, उसके बाद में ग्रेजुएशन किया, तो हम सबसे पहले बारहवीं सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में हम कौन से सेक्टर में कोर्स करना चाहते हैं, जैसे ऑटोमोबाइल है, कैपिटल गुड्स है, एग्रीकल्चर है, तो इस तरह से हमें सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में कोर्स का नाम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और जोड़ें पर क्लिक कर देंगे। एक युवा अधिकतम 30 कोर्स ही जोड़ सकता है। आप अपनी रुचि के अनुसार और अपनी शैक्षणिक योग्यता के आधार पर केवल 30 ही कोर्स जोड़ सकते हैं। और अगर आप कोई भी कोर्स हटाना चाहते हैं तो यहाँ पर हटाएं पर क्लिक करके हटा भी सकते हैं। तो हमने यहाँ पर ट्रेनिंग के लिए कोर्स भी सिलेक्ट कर लिया है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी सिलेक्ट कर ली है। उसके बाद में हम कौन से स्थान से ट्रेनिंग लेना चाहेंगे, स्किल लेना चाहेंगे, उन स्थान के नामों को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। तो सबसे पहले राज्य का नाम यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगा, मध्य प्रदेश। उसके बाद में आपका जो भी जिला है या फिर आपका जो स्थानीय जिला है या फिर आप जिस जिले में रह रहे हैं उस जिले के नाम को सिलेक्ट करेंगे और जोड़ें पर क्लिक कर देंगे। या फिर आप जिस जिले में ट्रेनिंग लेना चाहते हैं उस जिले के नाम को यहाँ से सिलेक्ट करेंगे और जोड़ें पर क्लिक करेंगे। कोई लिमिट नहीं है, सभी जिले के नाम यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में हमारे पास अगर अनुभव है, एक्सपीरियंस है तो वो टाइप कर सकते हैं। अगर हमने कहीं प्रशिक्षण लिया है, अगर हमारे पास आईटी से संबंधित कोई सर्टिफिकेट है तो उस सर्टिफिकेट का नाम हमें टाइप करना है और सेव पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में प्रोफाइल प्रीव्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे साथियों प्रोफाइल प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे तो हमने जो भी हमारा रजिस्ट्रेशन किया है, प्रोफाइल में अपडेट किया है, उन सब की डिटेल इस तरह से आ जाएगी।
अगर हमें अपनी प्रोफाइल में कुछ भी अपडेट करना हो तो अभी हम अपडेट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना के अंतर्गत रजिस्ट्रेशन करके आप अपनी प्रोफाइल में एजुकेशन क्वालिफिकेशन और ट्रेनिंग से संबंधित कोर्स और ट्रेनिंग से संबंधित स्थान के नामों को सिलेक्ट कर सकते हैं। अब सवाल आता है कि हमने रजिस्ट्रेशन कर लिया है, प्रोफाइल अपडेट कर दिए है, कोर्स के नाम भी सिलेक्ट कर लिए हैं, जिलों के नाम भी सिलेक्ट कर लिए हैं, तो अब हमें प्रशिक्षण कैसे मिलेगा, हमें आठ से दस हज़ार रुपये हर महीने कैसे मिलेंगे? तो दोस्तों मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना पर 9800 से ज़्यादा प्रतिष्ठान रजिस्टर्ड है, यानी कि संस्थाएं रजिस्टर्ड हैं। जो भी हमने डिटेल भरी है उन डिटेल को वेरीफाई किया जाएगा और उन संस्थाओं के द्वारा हमसे संपर्क किया जाएगा और संपर्क कॉल के द्वारा भी किया जा सकता है, मैसेज के द्वारा भी किया जा सकता है, व्हाट्सएप पर भी किया जा सकता है और ईमेल पर भी किया जा सकता है। तो, तो दोस्तों हमने जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, जो भी हमने ट्रेनिंग के लिए कोर्स सेलेक्ट किया है, सेक्टर को सिलेक्ट किया है, उसके आधार पर तो मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना के पोर्टल पर रजिस्टर्ड संस्था है, प्रतिष्ठान है, उनके द्वारा संपर्क किया जाएगा और हमें ट्रेनिंग दी जाएगी। तो दोस्तों आज हमने आपको बताया कि मध्य प्रदेश की मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना के अंतर्गत ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फ्री में हम कैसे कर सकते हैं, किस तरह से हम अपनी प्रोफाइल में एजुकेशन क्वालिफिकेशन ट्रेनिंग से संबंधित कोर्स अपडेट कर सकते हैं। उम्मीद आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। मिलेंगे अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। आप सभी का दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।